नमस्कार। न्यूज़ क्लिक के Khoj Khabar कार्यक्रम में आज हम अपनी साथी पत्रकार रिज़वाना तबस्सुम की स्मृति को नमन करते हैं। उनका इस तरह से असमय जाना बहुत लंबे समय तक एक घाव की टीस की तरह हमें सालता रहेगा। 25 साल की रिजवाना बनारस की इकलौती मुस्लिम महिला पत्रकार थीं। बेहद बोल्ड और ज़मीनी रिपोर्ट्स के लिए उनकी शोहरत धीरे धीरे दूर तक पहुंच रही थी। अनेक प्लेटफॉर्म्स पे वे लिखती थीं और जिन लोगों के लिए वे लिखती थी उनका दर्द भी वे शिद्दत से महसूस करती थीं। उन्हें पितृसत्ता ने अपना शिकार बना लिया। तीन चार मई की रात उन्होंने आत्महत्या की, जिसकी जानकारी चार मई को सुबह हमें हुई और बिल्कुल विश्वास नहीं हो रहा था क्योंकि साढ़े नौ बजे उससे पहले तीन तारीख की रात को उन्होंने आखिरी रिपोर्ट न्यूज़ क्लिक के लिए भेजी थी। यह चिंता इस बात की नहीं है कि रिजवाना के दोषी जिनको उन्होंने चिन्हित किया, जिनकी वजह से उन्होंने आत्महत्या की, उनको सज़ा मिलती है कि नहीं। यह चिंता इस बात की हमें है कि ये किस तरह का हमने समाज बना लिया है जहां पर कोई भी जो इंडिपेंडेंट निर्भीक महिला है उसके लिए सम्मान से जीना इतना मुश्किल हो गया है। और निश्चित तौर पर ऐसा समाज बनाने की दोषी हम और आप दोनों हैं, जिसके बारे में मशहूर जनकवि गोरख पांडे ने अपनी एक बहुत ही मार्मिक कविता में जिसका जिक्र किया है, बंद खिड़कियों से टकराकर। वर्षों पहले यह कविता उन्होंने उस समय लिखी थी जब कानपुर में चार बहनों ने आत्महत्या की थी। तकरीबन वही माहौल इस समय भी मौजूद है। यहां पर मेरे दिमाग में रिजवाना के कमरे का एक कोना फ्रीज हो गया है। यह फोटो और वीडियो भेजने के लिए मैं शुक्रगुजार हूं अपने साथी एक्टिविस्ट बनारस के लेनिन रघुवंशी की, जिन्होंने हमें ये शेयर की, जिन्होंने हमें भेजी। इस कमरे में रिजवाना का वह कोना है जहां उनकी किताबें रखी हैं। इन किताबों में मैक्सिम गोर्की की माँ है, इब्राहिम लिंकन है, जेंडर पर किताबें हैं, कमलेश्वर की किताबें हैं और भी अनेक किताबें। यह किताबें हमारी टीस को और गहरा करती हैं और गोरख की यह कविता बंद खिड़कियों से टकराकर बिल्कुल जिंदा हमारे सामने उतर जाती है। घर घर में शमशान घाट हैं, घर घर में फांसी घर हैं, घर घर में दीवारें हैं। दीवारों से टकराकर गिरती है वह, गिरती है आधी दुनिया, सारी मनुष्यता गिरती है। हम जो जिंदा हैं, हम सब अपराधी हैं, हम दंडित हैं।
समाज किस तरह से महिला विरोधी, किस तरह से बलात्कारी सोच वाला होता जा रहा है, इसे शब्दों में बयान करना मुश्किल है। इसका हाल ही में जो उदाहरण दिखाई दे रहा है हमें, वह है Safoora Zargar के मामले में। Safoora Zargar जो Jamia Milia Islamia यूनिवर्सिटी में रिसर्च स्कॉलर रही हैं, जो इस समय तिहाड़ जेल में बंद हैं, तीन महीने की प्रेगनेंसी है उनको, गर्भवती हैं वह, उन्हें गिरफ्तार किया गया दिल्ली पुलिस द्वारा यह कहते हुए कि दिल्ली में जो दंगे हुए थे उसमें उनका हाथ है, यह आरोप उन पे लगा है। लेकिन जो लोग सफूरा को जानते हैं वे इस रूप में भी जानते हैं कि देश भर में जब नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ आंदोलन चल रहा था, जामिया में एक प्रमुख चेहरा Safoora Zargar थी। अब आप देखिए कि उनकी प्रेगनेंसी को निशाना बनाकर किस तरह के भद्दे, अश्लील, भयानक, आपत्तिजनक ट्वीट्स हो रहे हैं। सब कुछ पब्लिक डोमेन में हो रहा है। ये सिर्फ सफूरा की कोख पर हमला नहीं है, ये हमारी और आपकी कोख पर भी हमला है। ये तमाम औरतों पर हमला है, जहां पर औरतों को, उनकी प्रेगनेंसी को किसी भी समय अश्लीलता की सारी सीमाओं को पार करते हुए उनके चरित्र हनन का कारण बना दिया जाता है। और यहां तो मामला और जबरदस्त है। इसकी कमान थाम रखी है दिल्ली के भाजपा के नेता, जिनको मुख्यमंत्री का उम्मीदवार के तौर पर भाजपा पेश करने की कोशिश कर रही थी, कपिल मिश्रा ने। कपिल मिश्रा का ट्वीट देखिए, वे कैसे कहते हैं कि मैं आपको पढ़ के उसका हिंदी सुनाती हूं। उन्होंने सीधे सीधे कहा कि सफूरा की प्रेगनेंसी को मेरे भाषण से जोड़कर मत देखो, ये इस तरह से काम नहीं होता। अंग्रेजी में उन्होंने लिखा, please don't connect her pregnancy with my speech, it doesn't work that way. इससे अश्लील, इससे गंदा किसी महिला पर कोई और हमला हो सकता है? आप भी सोच कर देखिएगा। और इसके बाद तो जो शुरू हुआ सोशल मीडिया पर, जिस तरह के लिजलिजाता, सड़ांध भरा पितृसत्ता वाला दिमाग उल्टी पर उल्टी करता रहा एक एक ट्वीट में, उससे कम से कम यह साबित होता है कि जो बलात्कारी है हमारी सोच में बैठा हुआ, हमारी नसों में खून के साथ बैठी हुई जो पेट्रियार्कल रेपिस्ट आइडियोलॉजी है, जो आइडिया है वो कितना गहरा है। और यहां कहीं कोई लगाम नहीं, सब कुछ सामने सामने हो रहा है। एक औरत जो जेल में बंद है, जो प्रेग्नेंट है, उसका चरित्र हनन किया जा रहा है।
तमाम तरह के अश्लील, आपत्तिजनक शब्द इस्तेमाल किए जा रहे हैं जो कि सब कानून के दायरे में आते हैं, जिस पे कार्रवाई होनी चाहिए, तुरंत उन लोगों को गिरफ्तार किया जाना चाहिए, लेकिन ऐसा एक मामला हमें दिखाई नहीं देता। खुली छूट है और यहां तो सब आखेट पर निकले हैं। आखिर निशाने पर है एक मुस्लिम महिला और उसकी धज्जियां उड़ाने में, उसकी चिंदी चिंदी करने में कोई पीछे कैसे रह सकता है। वैसे भी भारत की जो महान संस्कृति का दावा करते हैं लोग, वे किस तरह से बलात्कारी सोच से घिरे हुए हैं, इसकी नजीर, इसके उदाहरण हमारे पास ढेरों हैं। और वही सारी गंदगी इन दिनों सोशल मीडिया पर दिखाई दे रही है। और गहरे अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इसे काउंटर करने के लिए, इसे रोकने के लिए सफूरा के पक्ष में खड़े होने वाले लोग बहुत कम दिखाई दे रहे हैं। इससे पता चलता है कि जो बलात्कारी पेट्रियार्कल सोच है, पितृसत्तात्मक सोच है, उसने जो राजनीतिक वरदहस्त प्राप्त किया है, पॉलिटिकल पावर हासिल की है, वह कितनी खतरनाक हो चुकी है।
SafooraZargar की प्रेगनेंसी के बारे में जिस तरह का झूठ और जिस तरह का वैमनस्य फैलाया जा रहा है, उसका पर्दाफाश Alt News वेबसाइट ने किया। उसने बहुत विस्तार में बताया कि किस तरह से यह सारा भ्रम फैलाया जा रहा है कि जब वह गिरफ्तार हुई, तिहाड़ जेल गईं, उस समय पता चला कि वह प्रेग्नेंट हैं। उन्होंने बताया कि 10 अप्रैल की गिरफ्तारी के बाद जरगर ने खुद ही बताया था कि वह 3 महीने की प्रेग्नेंट हैं और पहले मामले में उन्हें इसी आधार पर जमानत दी गई थी। दिल्ली महिला आयोग ने हस्तक्षेप करते हुए SafooraZargar के खिलाफ जो कैंपेन चल रहा है, जिस तरह से उनके ऊपर कीचड़ उछाला जा रहा है, इस पे कार्रवाई करने की अपील की है। हालांकि दिक्कत यह है कि जो अभी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे, जो ट्वीट नफरत भरे हुए हैं, इनके नाम सबके सामने हैं। ये लोग खुलकर खुद को आरएसएस और भाजपा के साथ जुड़ा हुआ बता रहे हैं और अभी तक इनके खिलाफ कोई एफआईआर, कोई कार्रवाई नहीं की गई है।
यहां देखिए कि क्या माहौल बनाया जाता है कि सफूरा के पक्ष में, सफूरा के बारे में बयान देने के लिए सफूरा की बहन आती हैं, उनके पति आते हैं और उनके पति यह रिक्वेस्ट करते हैं कि उनका नाम ना छापा जाए। क्यों? क्योंकि जो ट्रोल आर्मी खून की प्यासी है, जो लिंचिंग मॉब है, वो किस तरह से सफूरा की जिंदगी, उनके पति की जिंदगी और तमाम परिजनों की जिंदगी को सड़क पर फैला देगी, मार डालेगी, इसकी कोई गारंटी नहीं है।
ये जो माहौल है, इससे एक चीज़ तो साफ लगती है कि ये जो हमने समाज बना डाला है, इसमें जो भी चमक रहा है वह शर्तिया, गंदा है और बलात्कारी सोच से घिरा हुआ है। ये तमाम लोग जो सोशल मीडिया पर बलात्कार का जश्न मना रहे हैं, बलात्कारी सोच को उड़ेल रहे हैं, पितृसत्तात्मक सोच को उड़ेल रहे हैं, इनसे पूछा जाना चाहिए कि इस सोच ने कितने घरों में बड़ी संख्या में बलात्कारियों को पैदा किया है, पैदा कर रही है। चौंकिए नहीं, घरों में टटोल कर देखिए, देखिए भाइयों की, बेटों के मोबाइल को, देखिए उनकी सोच को। बहुत ज़रूरी है। हो सकता है आपको शौक लगे, हो सकता है बड़ी संख्या में ऐसे लोग सामने आए, ऐसे नौजवान जो स्कूलों में पढ़ रहे हैं, जो कॉलेज तक नहीं पहुंचे हैं या बस पहुंचे ही पहुंचे हैं, जिनकी उम्र 14 से लेकर 18-19 साल की है, वे गैंग रेप को एंजॉय कर रहे हैं, बलात्कार करने की योजना बना रहे हैं। इसका खुलासा दिल्ली में अभी-अभी हुआ है बॉयज लॉकर्स रूम केस के जरिए। इस केस से पहले हम यह भी पूछना चाहेंगे, यह भी जानना चाहेंगे कि तमाम लोग जो आसाराम बापू के भक्त बने रहे, जो कुलदीप सेंगर को बचाने की बात करते रहे, चिन्मयानंद के बारे में बात करते रहे, जो बात करते रहे नित्यानंद की, जो बात करते रहे, बचाते रहे फलाना इमाम को या किसी पादरी को जिसके ऊपर बलात्कार का आरोप लगा, कभी आपने सोचा कि यह सोच जो बलात्कारी को बचाने की सोच थी, यह कितनी नुकसानदेह थी? किस तरह से इसने घरों में एक माहौल बनाया कि बलात्कार करना एक अपराध नहीं है। और इसी ओर इशारा कर रहा है यह जो नया केस आया है, बॉयज लॉकर रूम केस, जिसमें 14 से लेकर 19 साल तक के लड़के शामिल हैं। देश की राजधानी दिल्ली के टॉप पब्लिक स्कूलों के बच्चे, कुछ स्कूल पुलिस तक पहुंचे हैं, साइबर जो समूह है, ग्रुप है, साइबर सेल है, उसने भी कंप्लेन की है। कुछ लोगों को गिरफ्तार किया जा सकता है, कुछ लोगों से पूछताछ चल रही है। मेरी चिंता इस बात की नहीं है कि ये जो लड़के हैं, जो 22-23 लड़के इसमें शामिल हैं, उनका क्या हश्र होगा, गिरफ्तार होंगे कि नहीं, बड़े बाप के बेटे हैं, बच जाएंगे नहीं, क्योंकि वे खुद भी दावा कर रहे हैं सोशल मीडिया पे। सवाल यह है कि बॉयज़ लॉकर रूम एक पैनिक बटन की तरह दबा है हमारे समाज में। सामने आया है कि आज के दौर के लड़के किस तरह से बलात्कारी सोच के गिरफ्त में हैं। वहां वे योजना बना रहे हैं कि किस तरह से किस लड़की का सामूहिक बलात्कार किया जा सकता है। ये जो सारी चैट चल रही है, इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि ये एक सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म है Instagram. वहां पर इन लड़कों ने यह ग्रुप बनाया बॉयज लॉकर्स रूम, जहां पर यह चैट चल रही थी। और इस चैट को जो लीक किया गया उससे ये खौफनाक तथ्य हमारे सामने आया कि सोच कितनी भयानक रूप से प्रभावित है, कहां तक हमने अपनी अगली पीढ़ी को बलात्कार के दलदल में ढकेल दिया है। ये तमाम लोग, जो तमाम लड़के हैं, तमाम बच्चे हैं, ये संभावित बलात्कारी हैं या बलात्कारी हैं, ये बलात्कार कर चुके हैं, ये सारी लीगल डेफिनेशंस के लिए हम छोड़ दें। लेकिन आप यहां यह पाएंगे, अगर इस चैट को देखने और पढ़ने की हिम्मत आप में हो, कि इनमें से तमाम लोग, अधिकांश इस बात पर तैयार हैं कि लड़कियों के साथ यही रवैया अख्तियार किया जाना चाहिए, लड़कियां होती ही इसी लायक हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, वे लड़कियों की, तमाम कम उम्र की लड़कियों की फोटो शेयर करते हैं, डालते हैं और उस पर बेहद अश्लील, भद्दी, सेक्सिस्ट कमेंट करते हैं और सारी की सारी चीज़ें एंजॉय की जाती हैं। राहत की बात सिर्फ इतनी है कि इस ग्रुप में शामिल कुछ लोगों ने इस बलात्कारी सोच को रिजेक्ट किया, वे बाहर आए और उन्होंने इस चैट को अपनी महिला मित्र, अपनी दोस्तों से शेयर किया और तब जाकर यह मामला हमारे और आपके सामने पहुंच पाया। और जो जिस तरह के डिटेल्स लगातार आ रहे हैं, यह एक तरह से वही दौर लगता है मुझे जैसे मी टू मूवमेंट चला था, जिसमें तमाम महिलाओं ने सामने आके बताया था कि उनके सेक्सुअल ऑपरेसर्स कौन थे। उसी तरह से यहाँ लड़कियां खुलकर, इन लड़कियों की हिम्मत को दाद देनी चाहिए, इन्हें सलाम करना चाहिए कि तमाम खतरे उठाकर इन्होंने सोशल मीडिया पर इस सच को उजागर किया। जबकि आप देखिए कि ये लड़के, ये जो समूह बनाया हुआ था, पहली बार जब ये खबर लीक होती है, बाहर आती है, उसके बाद ये तुरंत दूसरा समूह बना लेते हैं और उसमें भी वही चैट करते हैं कि किस तरह से ये लड़कियां जो सामने रख रही हैं, सोशल मीडिया पे इन्हें एक्सपोज कर रही हैं, उनके न्यूड फोटोज डालेंगे ये, उन्हें बलात्कार की धमकी देते हैं ये लोग, ये लड़के, जिसमें से अधिकांश अभी एडल्ट तक नहीं हुए हैं। ये जो माहौल बना हुआ है जहां बलात्कार करना एक एंजॉयमेंट का हाल हो गया है, जहां एक खेल का हिस्सा हो गया है, और जो अभी चैट आ रही है वो और ज़्यादा खौफनाक है, वो इससे भी लिंक हो सकती है, उसके पैर, हाथ पैर और पसरे हुए हो सकते हैं, जिसमें यहाँ तक आ रहा है कि किस तरह से इन्होंने एक घृणित काम किया, गैंग रेप किया, इसके भी चर्चे हो रहे हैं, इस पर भी बात हो रही है।
चिंता की बात यह है कि यह कैसा समाज हमने बना दिया है जहां पर ये लड़के जिनका पूरा का पूरा करियर आगे है, जिन्हें पढ़ना है, जो बहुत खाते पीते परिवारों से हैं, वे खुलकर सारी दिमाग की गंदगी, सारी चीजें रख रहे हैं, योजना बना रहे हैं, औरतों के ऊपर इतनी गंदी सोच रख रहे हैं। दोस्तों, Khoj Khabar के आज के एपिसोड में हमने वो चीज़ें आपके सामने रखी जिन पे चर्चा बहुत कम होता है या लुपचुप के चर्चा होता है। इसकी वजह बहुत साफ है कि आज जिस तरह का माहौल हमारे इर्द गिर्द बन गया है, अगर खुलकर हमने अपने दिमाग की और अपनों के दिमाग की गंदगी दूर नहीं की, ये जो सोशल मीडिया पर नफरत फैलाने वाले लोग, बलात्कारी सोच को फैलाने वाले लोग, महिला विरोधी सोच को फैलाने वाले लोग, अगर इन्हें हमने अकाउंटेबल नहीं बनाया, इनके गिरेबान नहीं पकड़ा, तो शायद कोरोना से तो हम बच जाएंगे, लेकिन ये जो वायरस है ये हमें सभ्य समाज का सभ्य नागरिक होने की इजाज़त नहीं देगा, ख़त्म कर देगा हमारी सभ्यता को। इस पर हमें अलर्ट होना बेहद ज़रूरी है। इसके साथ ही हम आपसे लेते हैं विदा, इस उम्मीद के साथ कि सच को जिंदा रखने की हमारी सोच आपकी मदद से जिंदा रहेगी। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए न्यूज़ क्लिक और देखते रहिए, शेयर करिए Khoj Khabar. शुक्रिया।